प्यारे दोस्तों, ये फ़कीर योगी VIRENDRA YOGI Narnie estate के इन सुंदर बगीचों में घूम रहा है, जहाँ की चारों तरफ प्रकृति है। पेड़ पौधे, हरियाली चारों तरफ हमारा स्वागत कर रहे हैं और इसमें चार चाँद लगा रहे हैं। यहाँ हमारी बहनें चिड़िया और विभिन्न प्र, विभिन्न प्रजाति के हैं, मयूर भी हैं, छोटे छोटी चिड़िया भी हैं, कोयल भी है। तो मैं अपने जीवन को धन्य समझता हूँ और मैं अपना आभार प्रकट करता हूँ कर्नल रंगाराव जी के लिए, जिन्होंने मुझे निमंत्रित किया, आमंत्रित किया, मेरे लिए घर बनाए और हमको ऐसे प्रकृति के वातावरण में जीने के लिए एक बहुत ही उपयुक्त जगह दिया। इसीलिए मैं उनका धन्यवाद प्रकट करता हूँ। और साथ ही साथ हम अपने सारे जो हमारे ग्राहक लोग वर्ग है उनसे भी निवेदन करता हूँ कि हम यहाँ आएँ, अपने घर बनाएँ और यहाँ जो भी कुछ कमियाँ हैं उनको जो मैनेजमेंट है नार्नी सिटी से उनको बताएँ और हम एक खुशहाल जीवन जी सकें। अगर कुछ भी नहीं होता है तो मैं तो बहुत ही खुश हूँ भाई, क्योंकि ये प्रकृति कहाँ मिलेगी। किसी को कुछ हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का बगीचा मिलता है, पार्क मिलता है, मेरे को तो पच्चीस हजार वर्ग किलोमीटर का ये नार्नी ने गार्डन दे दिया है। फाइव इंटू फाइव, पाँच किलोमीटर इंटू पाँच किलोमीटर, इतने जगह में ये नार्नी सिटी है। तो पच्चीस हो गया ना, पच्चीस पच्चीस स्क्वायर किलोमीटर्स में ये फैला हुआ है। मैं तो धन्य हूँ और आजीवन में ऋणी रहूँगा कर्नल रंगाराव जी का, जिन्होंने ये सुंदर सा इतने बृहद जगहों पर हमारे लिए हमको घर बना के दिया है। ये देखो, ये हरियाली कहाँ मिलेगी, किसको नसीब है ये। प्यारे दोस्तों, मैं आपका धन्यवाद करता हूँ कि जो भी लोग नार्नी सिटी में इन्होंने अपने प्लॉट लिए हैं वो खुशहाल हैं, वो भाग्यशाली हैं। इसीलिए तो हमारे प्रिय दोस्त कर्नल साहब कहते हैं ये चंडीगढ़ साउथ से भी अच्छा है, और फ़कीर योगी VIRENDRA YOGI कहता है ये तो बिल्कुल भाई पृथ्वी पर स्वर्ग है, क्योंकि यहाँ महान लोग रहते हैं। ये देखो मेरा फेस, फेस गुल्लू गुडू, और आ गए दूसरा पुली, देखो आ गए लेपर्ड आ गया, ये लेपर्ड है, ये देख लीजिए एक शेर खान है। अरे यहाँ तो केवल सच्चे लोग होते हैं, प्रेम करने वाले होते हैं जीव जंतु पशु पक्षियों से। धन्यवाद प्यारे दोस्तों, बहुत बहुत बधाई हो, आपने ज़मीन खरीदा है, लेकिन इसको अच्छा बनाने का भी उत्तरदायित्व तो आपको है। अगर केवल ज़मीन खरीद के रख देंगे तो थोड़ा गोकुल साहब को भी स्टिमुलेट करना पड़ेगा। यहाँ बहुत सारी कमियाँ भी आ गई हैं। रात ऐसे अंधेरी होती है कि कभी देखा नहीं होगा, जैसे कि अमावस्या का रात हो, एक भी स्ट्रीट लाइट नहीं। आप ये भी देखेंगे कि जितने भी पार्क थे दर्जनों की संख्या में, वो उधेड़ जंगल बन चुके हैं। ये जो हरियाली है, ये प्रकृति ने खुद बना के रखी है। यहाँ कुछ भी योगदान नहीं है नारनी सिटी का। बहुत सारे ऐसे त्रुटियाँ हैं जिस पर हम प्रकाश डालना चाहते हैं, लेकिन इससे वैमनस्यता बढ़ेगी। गोकुल साहब बहुत गुस्से में आ जाएँगे, इसीलिए आप खुद आके देख लीजिए। और हमारा सहयोग से गोकुल साहब से निवेदन करूँगा कि जो सपने थे परम आदरणीय माननीय महान कर्नल रंगाराव जी का, उनके सुपुत्र होने के नाते आपकी ज़िम्मेदारी होती है कि पृथ्वी पर स्वर्ग बनाइए और सचमुच से चंडीगढ़ साउथ बनाइए। और इसका जो मुख्य द्वार होना चाहिए एम्स के सामने होना चाहिए, वही सही है। आपने एक दे दिया है वो पडमर सोमारम रोड पर, वो मेन रोड से पाँच दस किलोमीटर दूर है भाई। ये गेट खुलवाइए और गेट से ही हम अंदर आएँगे, क्योंकि वही इसका ओरिजिनल प्लान था। जो आपका ऑफ़िस है नानी सिटी वालों, वही ओरिजिनल उसका होना चाहिए, वही खुलना चाहिए। घुटना टेकना बंद करिए। हम अपनी रक्षा, सुरक्षा, अपनी सुख सुविधा के लिए हम जिम्मेदार हैं। और हम तो भाई एक प्लॉट के ओनर हैं, गोकुल साहब। आप तो हज़ारों हज़ारों एकर्स के मालिक हो। आप राजा है भाई, हज़ारों हज़ारों एकड़ से आपका अभी भी। दो हज़ार एकड़ का तो अभी आपने प्लॉटिंग किया है। मुख्य द्वार नहीं होगा तो कौन आएगा यहाँ भाई? बिजली नहीं, पानी नहीं, सड़क नहीं, पार्क नहीं। जब आपने शुरू किया था तो सारे सुविधाएँ थी। और कुछ ज़्यादा भी कुछ गड़बड़ सड़बड़ हो गया, कहीं भूदान आ गया, कभी गवर्नमेंट आ गया। अगर आप चाहते हैं कि जिस तरह से नाम रोशन हुआ था कर्नल रंगाराव साहब का तो आपको कुछ कुर्बानी देनी पड़ेगी। आप हज़ारों हज़ारों करोड़ रुपए जमा करके रख लेंगे और कुछ भी विकास नहीं करेंगे तो आपका जो सेवक मैं और हमारे हज़ारों साथी हैं, यहाँ के ग्राहक, उनके साथ क्या इंसाफ होगा भाई? इंसाफ करिए साहब, क्या लेके आए थे? आए हैं सो जाएँगे राजा रंग फकीर, एक सिंहासन चढ़ बले, एक बंधी जंजीर। अरे अलेक्जेंडर भी दुनिया को जीत लिया, खून की नदियाँ बहा दी। अनेक अत्याचारी दुराचारी हिंदुस्तान पर हमला किया, ईंट सीट बजा दी, हत्याएँ करी, बलात्कार किया, सर्वनाश कर दिया। कहाँ गए वो?
न हम रहेंगे, न आप रहेंगे। रह जाएगा किए हुए अच्छे करतूत। हमारे सबूत छोड़ के जाएँगे, पद चिन्हों पर लोग चलेंगे कि ये ऐसा मनुष्य था जो लोगों से प्यार करता था, जो लोगों के साथ न्याय करता था। ऐसे महापुरुष हुए और आप महापुरुष हैं, गोकुल साहब और कर्नल रंगाराव साहब। क्या लेके आओगे भाई? इतना तुम्हारा प्रॉपर्टी है कि हज़ारों सदियों तक तुम्हारे आने वाली पीढ़ी के लिए कभी किसी की कमी नहीं होगी। आशीर्वाद देता हूँ, फकीर हूँ मैं। आपके वंश में एक से एक पराक्रमी यशस्वी होंगे। उनके दिल में करुणा, दया, प्रेम का प्रवाह बहेगा, सत्य न्याय पर चलेंगे। कोई कमी नहीं होगी गोकुल भाई। हमारे अच्छे दोस्त रहे हो यार, हम पर भरोसा रखो। हम योगी हैं, फकीर हैं, हम कभी पक्षपात की बात नहीं करते। ये पूरी पृथ्वी अपना परिवार है, सारी आत्माएँ हमारी समान है और सबों को कल्याण के लिए दिन रात मैं प्रयत्न करता हूँ। धन्यवाद।